देखिए, आज ही मैंने मोटिवेशन फॉर यूपीएससी प्रीलिम्स 2021 पे एक वीडियो डाली है। उसके रिस्पेक्ट में एक बड़ा अच्छा कमेंट लगा मुझे, वी लव्स नेचर का एक कमेंट है, ओनली वन क्वेश्चन, अगर क्लियर नहीं हुआ तो। ये भाई बड़ा ज़बरदस्त मुझे क्वेश्चन लगा। कहते हैं ना कि कम शब्दों में एक इंपॉर्टेंट चीज़ पूछ जाना, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसके रिस्पेक्ट में मुझे आपसे बात करना चाहिए, इसलिए मैं अलग से वीडियो बना रहा हूँ कि भाई यूपीएससी की तैयारी तो कर रहे हो, अलग अलग प्रकार से आप अपने आप को मोटिवेशन दे रहे हो, चौदह चौदह बारह बारह घंटे दिन में पढ़ रहे हो, बट उसके बाद भी अगर यूपीएससी नहीं निकला तो क्या करें। इस रिस्पेक्ट में मैं आपसे यही बात बोलूँगा, दो प्रकार के लोग हैं। एक प्रकार के लोग तो ये हैं कि जो बहुत शुरुआत में यूपीएससी की तैयारी शुरू कर देते हैं और उनका सिर्फ एम यूपीएससी, जैसे उन्होंने ग्रेजुएशन खत्म किया और उनके दिमाग में क्लैरिटी कि भाई यूपीएससी निकालना है। फॉर एग्जाम्पल आप आर्तिका शुक्ला को ले लीजिए, टीना डाबी को ले लीजिए, रोमन सैनी को ले लीजिए। ये कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने जैसे ही ग्रेजुएशन कंप्लीट की, यूपीएससी की तैयारी की और वो निकाल ले गए, एक या दो साल ड्रॉप करके, और बड़ी ज़बरदस्त रैंक से निकाल ले गए। ऐसे बहुत सारे लोग हैं, ये लोग थोड़े फेमस हो गए, बहुत से लोग ऐसे होंगे जो निकाल लेते होंगे। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो नहीं निकाल पाते हैं, और ये बात बताना कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि नहीं निकाल पाने वालों का नंबर निकाल पाने वालों से ज़्यादा है। तो इस रिस्पेक्ट में अगर तैयारी करते वक्त आपके दिमाग में बिल्कुल क्लैरिटी है कि नहीं भाई मुझे यूपीएससी ही निकालना है और दूसरी जॉब की मुझे अभी के लिए चिंता नहीं है, वेल एंड गुड। लेकिन जिसके दिमाग में भी ये चिंता आ रही है कि भाई यूपीएससी नहीं निकला तो क्या करेंगे, तो ऐसा बहुत से लोग हो सकते हैं। कुछ लोग को तो देखिए घर वाले ही सपोर्ट करते हैं, अगर आपके साथ ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, माँ बाप कहते हैं कि बेटा पढ़ो, चिंता मत करो, नौकरी बाद में मिल जाएगी। लेकिन कभी कभी सिचुएशंस बहुत सारे लोगों की ऐसी नहीं बन पाती हैं कि वो बिना टेंशन की यूपीएससी तैयारी कर पाए। उनके दिमाग में यही रहता है नहीं निकला तो क्या करेंगे। तो उस रिस्पेक्ट में दोस्तों मैं आपसे बोलूँगा कि आप एक बैकअप ढूंढो, एटलीस्ट एक बैकअप के लिए तैयार करो। एसएससी सीजीएल का एग्जाम है, बैंक पीओ का एग्जाम है, और ये जो एग्जाम है मैं कहूँगा इतने मुश्किल नहीं है। मुश्किल है आज की डेट में एसएससी सीजीएल और बैंक पीओ के एग्जाम से, ऐसा भी नहीं है कि आसान है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अब आप बैंक पीओ के एग्जाम की बात करो, इसके लिए एक स्पेसिफिक तैयारी की जरूरत है। एसएससी सीजीएल की बात करो, एक स्पेसिफिक तैयारी की जरूरत है, क्योंकि दोनों के पेपर्स अलग अलग प्रकार के आते हैं। तो कोई एक इस प्रकार का आप सरकारी एग्जाम साइड में रख लो। अगर आप प्राइवेट जॉब के साथ नौकरी कर रहे हो, सॉरी प्राइवेट जॉब के साथ तैयारी कर रहे हो, तो, तो कोई टेंशन की बात है ही नहीं, आपका जॉब तो आपका बैकअप है ही, उस रिस्पेक्ट में तो कोई बात ही नहीं है। वर्किंग प्रोफेशनल्स जो हैं, जो बैठ के तैयारी कर रहे हैं, जिनके पास कोई भी नौकरी नहीं। अब सुनिए, फॉर एग्जाम्पल कोई बीएचईएल में था, एनटीपीसी में था, एनएचपीसी में था, उसने नौकरी छोड़ दी और बैठ के तैयारी कर रहा है। हालांकि नौकरी छोड़ के वो तैयारी नहीं करते, वो छुट्टी मार के तैयारी करते विदाउट पे होके। तो अगर आपके पास कोई भी बैकअप नहीं है और बैकअप को लेके आप परेशान हो, तो एक कोई बैकअप पकड़ लो, चाहे एसएससी सीएचएसएल पकड़ लो, चाहे एसएससी सीजीएल पकड़ लो, चाहे बैंक पीओ पकड़ लो, चाहे एसबीआई पीओ पकड़ लो, चाहे रेलवेज का टेक्निकल वाला एग्जाम पकड़ लो, हो सकता है आईएएस गेट की तैयारी की हो आपने वो पकड़ लो, कोई एक चीज़ पकड़ लो, किसी को एमबीए देना है वो पकड़ लो, कोई गेट में निकलने के मूड में है, आपका गेट का इसका जी मैट का पेपर दे रखा है तो वो पकड़ लो। मतलब कोई एक पर्टिकुलर बैकअप और एक ही बैकअप रखना। ये मत करना कि यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो और साथ में एसएससी, सीजीएल, बैंक पीओ सारे ही बैकअप बना दिया और सबका एग्जाम देना शुरू कर दिया। अभी सबसे बेस्ट बैकअप तो क्या होता है कि जैसे ग्रेजुएशन खत्म किया, एसएससी सीजीएल का पेपर दिया, कोई एग्जाम निकल गया, छुट्टी वुट्टी डाल दी एक डेढ़ साल की, नहीं गए ज्वाइन करने या ज्वाइन करके वापस आ गए और उस रिस्पेक्ट में अपनी तैयारी करते रहे। ये ज़्यादातर लोग फॉलो करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों का एसएससी, सीजीएल, बैंक पीओ वगैरह नहीं निकल पाता है। तो उस रिस्पेक्ट में एक बैलेंस्ड अप्रोच रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं हमेशा ये बोलता हूँ कि जब आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो अपना दिमाग केवल यूपीएससी की तैयारी पे दो, निगेटिव थॉट्स अपने दिमाग में मत लाओ। But in case negative thoughts आपके दिमाग में इस हद तक आ रहे हैं कि आपके वो दिमाग को डिस्टर्ब कर रहे हैं और आपकी पढ़ाई को डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो उस केस में आप अपने बैकअप पे ध्यान दो, क्योंकि फिर उस केस में बिना बैकअप के आप तैयारी नहीं कर पाओगे। इसका मतलब यही है कि आपके अंदर उस लेवल के गट्स नहीं आ पा रहे हैं कि भाई आप बाकी सब कुछ छोड़ के सिर्फ यूपीएससी पकड़ो। और अगर ऐसा नहीं आ पा रहा तो ऐसा मतलब नहीं है कि आप कमजोर हो, आप एक प्रैक्टिकल माइंडेड पर्सन हो। तो दो चीजें हैं, या तो आपके दिमाग में इतनी क्लैरिटी है यूपीएससी को लेके कि बस यूपीएससी करना है और बाकी कुछ नहीं देखना है, तो उस रिस्पेक्ट में वेल एंड गुड, सिर्फ यूपीएससी करते रहो, बैकअप की सोचो भी मत। और उसी केस में ये भी आता है कि मान लो आपको घर की तरफ से सपोर्ट है या पैसों की कोई कमी नहीं है। दूसरा केस ये है कि आपके पास पैसों का सपोर्ट नहीं है, पैसों की कमी है और उस रिस्पेक्ट में आपको लगातार तैयारी के दौरान ये चीज़ परेशान कर रही है कि मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, तो उस रिस्पेक्ट में आप बैकअप पहले पकड़ो और फिर तैयारी करो, क्योंकि फिर आपका मेंटल स्टेट इतना स्ट्रांग नहीं है कि आप सिर्फ यूपीएससी पे ध्यान दे पाओ। और यूपीएससी की पढ़ाई के बाद किसी और चीज़ पे ज़्यादा ध्यान दिया तो यूपीएससी में सिलेक्शन वैसे ही नहीं होना है। I hope आप मेरा पॉइंट समझ गए होंगे।